विद्यार्थी मित्रों, यहाँ पर दो अलग अलग प्रकार की बोतल है। एक है आर पार दिखती है, व्हाइट कलर की है, ट्रांसपेरेंट है, और दूसरी है गहरे काले रंग की या गहरे कलर की। तो प्रश्न है कि सिल्वर क्लोराइड जो होता है AgCl, इसको इस बोतल में रखा जाता है, न कि इसमें। क्यों? इसका मुख्य कारण यह है कि ये जो गहरा कलर है, ये गहरा रंग, काला रंग या गहरे जो डार्क कलर होते हैं, वे सूर्य के प्रकाश को अंदर नहीं जाने देते हैं, रोक लेते हैं। इसमें अगर सूर्य का प्रकाश इसके ऊपर गिरेगा तो वो अंदर चला जाएगा। चूंकि silver के जो क्लोराइड होते हैं, नाइट्रेट होते हैं, वो सूर्य के प्रति संवेदनशील होते हैं, सूर्य के प्रकाश के प्रति संवेदनशील होते हैं, फोटोसेंसिटिव होते हैं, और ये संवेदनशीलता के कारण ये जो यौगिक होते हैं ये बहुत जल्दी क्रिया कर लेते हैं। और क्रिया करने से अगर हम बात करें सिल्वर क्लोराइड की, तो ये जो सिल्वर क्लोराइड है इसके ऊपर जब प्रकाश गिरता है, लाइट, अगर सूर्य का प्रकाश यदि इसके ऊपर गिरा तो ये सूर्य के प्रकाश से रिएक्शन करने के बाद ये जो परिणाम हमको मिलेगा, ये silver और क्लोरीन में अपघटित हो जाता है, silver और क्लोरीन में अपघटित हो जाता है। यानी इसका मूल गुण है सिल्वर क्लोराइड का, वो क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। अगर हमने गहरे रंग की बोतल के अंदर इसको रखा तो ये प्रकाश अंदर नहीं जाएगा और ये अपने मूल गुण के साथ बना रहेगा। यानी इसको अंधेरे में रखना या डायरेक्ट प्रकाश से बचाए रखने के लिए ये गहरे रंग की बोतल में रखा जाता है। यदि हम बात करें कि सिल्वर नाइट्रेट की, तो सिल्वर नाइट्रेट भी सूर्य के प्रकाश से AgNO3 जो है आपका, यदि उसके ऊपर प्रकाश गिरता है, सूर्य का प्रकाश गिरता है, तो ये सूर्य के प्रकाश से क्रिया करके silver के ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है। यानी यहां पर भी इसके मूल गुण ये खो देता है। यानी सार ये निकलता है कि सूर्य के प्रकाश से बचाने के लिए सिल्वर क्लोराइड को गहरे काले रंग की बोतल में रखा जाता है, क्योंकि सिल्वर क्लोराइड प्रकाश के प्रति, सूर्य के प्रकाश के प्रति बहुत ज्यादा संवेदनशील होते हैं और अपने मूल गुण खो देते हैं। तो ऐसी बोतल में रखने से वो सूर्य के प्रकाश के संपर्क में न आते हैं और अपने मूल गुण बने रहते हैं। वीडियो आपने अंत तक देखा, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं हूं बलवंत भंडारी और आप हैं मेरे चैनल GURU and DEV पर।